जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम बनाएंगे 75 डिग्री का कोण। तो कैसे बनाते हैं, चलिए शुरू करते हैं। 75 डिग्री का कोण 90 और 60 के बीच में आएगा, ठीक है। 75 डिग्री का कोण 90 और 60 के बीच में आएगा, तो इसलिए पहले हमें बनाना होगा 90 और 60 का कोण। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक किरण ले लेंगे, ओ ए हमने इसका नाम रख दिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ओ को केंद्र मानकर इस तरह से, और हम डाल देंगे एक अर्धवर्तुल, ठीक है। ओ को केंद्र मानकर इस तरह से हम डाल देंगे अर्धवर्तुल, ठीक है। ये अर्धवर्तुल हो गया यहाँ तक। अब जो यहाँ पे बिंदु आया है इसको हम नाम देंगे बी, ठीक है। अब बी को केंद्र मानकर पहली चाप, ये बी को केंद्र माना और ये पहली चाप, ठीक है। अब यहाँ पे जो चाप हमने डाली उसको नाम दिया सी। अब सी को केंद्र मानकर ये अगली चाप हम डालेंगे, ठीक है। इसको नाम दे दिया डी। अब सी और डी से हम चाप डालेंगे, देखिए सी से ये चाप और डी से ये चाप, और इसको हम यहाँ ओ से जोड़ देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा 90 डिग्री का कोण। अब हम क्या करेंगे, डी ओ सी का करेंगे द्विभाजक। क्या करेंगे, डी ओ सी का द्विभाजक करेंगे ताकि हमें 75 डिग्री का कोण मिल जाए। तो ये देखिए कैसे करेंगे, सी से एक चाप इस तरह से और डी से एक चाप, एक चाप सी से इस तरह देखो यहाँ पर रखेंगे, और ये हो गई सी से एक चाप और ये डी से एक चाप। तो हमें ये जो बिंदु मिला ये हमारा है 75 डिग्री का कोण। इसको हम केंद्र से जोड़ देंगे किरण को, तो हमारा ई ओ सी हो गया 75 डिग्री का कोण। ई ओ सी, ई ओ सी हो गया 75 डिग्री का कोण। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।